ये connectivity शिर्फ ट्रांस्पोर्ट का नहीं बलकि प्रगती और सामाजिक विकाज घाबी नया रास्ता बनाएगा। मुंबई में लगभग 6,000 करोड की लागत से गोरे गाउं मुलुन जोड रस्ता परियोजना को रफ्तार प्रदान की है। ये परियोजना 12.20 किलोमीटर लंबी और 45.70 मीटर चौड़ी होगी जिसमें कुल 6.65 किलोमीटर लंबाई वाली सुरंग शामिल है। इससे गोरे गाउं मुलुन के बीच की यातरा का समय एक घंटे कम होगा और साथ ही इंधन की भी काफी बचत होगी। जोगेश्वरी विक्रोली लिंक रोड की तुलना में 8.8 किलोमीटर दूरी कम होगी। सुरंग में अगनी सुरक्षा व्यवस्था, स्टॉम वाटर ड्रेनेज, सीसी टीवी और दोनों और नियन्तुरं कक्ष आदी सुविधाएं दी गई है। वन्यजीव, जलाशय और पेड़ों को हानी पहुँचाएं बगार किये गए इस आधुनिक डिजाइन से हर साल लगभग 22,000-400 मेट्रिक टन कार्बन उत्सरजन कम होगा। इस महत्वा कांग्शिप परियोजना का भूमी पूजन आज माननिय प्रधान मंत्री जी के करकमलों से हो रहा है। मुंबई और महाराष्टर के विकास यात्रा की इस कड़ी में एक और नया अध्याय जोड रही है ठाने बोरिवली ट्विन टनल परियोजना। इस परियोजना से मुंबई करों के लिए आधुनिक शहरी यातायात सुनिश्चित होगी। ठाने घोड़ बंदर मार्ग से वोरिवली के 23 किलोमीटर यात्रा की दूरी को तै करने में लगभग एक से डेड़ घंटा लगता है। इस परियोजना से यही आत्रा केवल 12 मिनट में संभव होगी। 11.8 किलोमीटर का होने वाला ये मार्ग भारत के सबसे बड़े और लंबे अर्बन टनल के रूप से जाना जाएगा। दोनों दिशाओं में परिवहन के लिए दो और आपातकालिन स्थिती के लिए एक मार्ग बनाया जाएगा। हर 300 मीटर के बाद टनल्स को जोडने वाले क्रॉस पैसेजिस बनाये जाएगे। आंतर राष्ट्रिय माननेता प्रात्त, वेंटिलेशन सुविधा, अगनी शमन प्रणाली, स्मोक डिटेक्टर्स और LED सूचिना पट से टनल परिपूर्ण होंगे। 16,600 करोड के बजट से निर्मान होने वाले ये भूमिगत मार्ग के कारण CO2 का उत्सरजन सालाना एक लाग पचास हजार मेट्रिक टन से कम होगा और राष्ट्रिय उद्यान की जैव विविधता की सुरक्षा और सम्वर्धन संभव होगा। प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी के नेत्रतु में आज हम एक नए विकास पर्व में प्रवेश कर रहे हैं। होने वाले कल्यान याड री मॉडलिंग से रेल यात्रियों को बहुत लाब मिलेगा। साथ ही 27 करोड रुपे के निवेश से तुर्भे में बनने जा रहे गती शक्ती मल्टी मॉडल कार्गो टर्मिनल का शिला न्यास किया जाएगा। इसके अलावा प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी 52 करोड रुपे के निवेश से छत्रपती शिवाजी महराश तर्मिनस पर विस्तारित प्लैटफॉर्म 10 एवन 11 और 64 करोड रुपे के निवेश से लोकमानी तिलक तर्मिनस पर बने नए प्लैटफॉर्मों को राष् सफर को सुगम और सुविधा जनक बनाएं गर भारत को अपने लक्ष पूरे करने हैं तो भारत के युवाओं को एक स्वतंत्र सोच के साथ आगे बढ़ना होगा भारत के दूर दर्शी प्रधान मंतरी माननिय श्री नरेंदर मोधी जी की सरकार ने पिछले एक दशक में य असी श्रिंखला में महराष्टर के युवा शक्ति को सही दिशा देने है तू महराष्टर सरकार प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी जी के करकमलों से मुख्य मंतरी युवा कार्य प्रशिक्षन परियोजना का शुभारंब कर रही है इस परियोजना के माध्यम से कुशल कारिगर देना तथा युवाओं को ज्यान के साथ प्रक्तिक शरूप से काम का अनुभव और स्टाइपेंड प्रदान करना ऐसा दोहरा लक्ष है इस दोहरे लाप को ध्यान में रखते हुए महराष्टर सरकार लगबग 5.5000 करोड रुपियों का निमेश करने जा रह को 10,000 रुपियों का स्टाइपेंड दिया जाएगा मोदी जी की युवाओं के प्रति आस्था को सर आंखों पर रखते हुए ये मुख्यमंतरी युवाकारिय प्रशिक्षन परियोजना सरकारी गैर सरकारी उद्योग तथा विभिनक शेत्रों में आवश्यक रोजगार के अजित दादा पवा इनके नेतरितों में पहराट्र सम्रिद्धी की ओर तेजी से बढ़ रहा है